मैं बिलिजर जी के पास जामा बिलिजर जी जैसे कॉलर कह रहे हैं कि नारा अलग था जिंडा अलग था और प्रत्यक्षे जमीन पर काम अलग था जामा बिलिजर जी जामा बात करते हैं तो मैं आपको नहरु जी से एक बार पूछा गया कि सामेवाद क्या है तो उन्होंने ये सामेवाद की व्याक्षें इस तरह से करी थी कि जिस सुसाइटी के अंदर पैसा है तो वहां डिस्टुबईशन आफ रिसोर्स इस है की बात जाहां पैसा नहीं है तो बहुत जादा गरीबी है वहां एकुटेबल ऑपर्चिनिटी मना सब लोगों को मौका मिलें वो एक सामेवाद की डिस्टुबईशन उसे बिल्कुन ये बातिया सोच की एक तरीके से लिए बातिया सोच की तरीके से लिए लेकिन अभी ग्लोबला का कम आधार था अब तो लोग LCD लेने में महेंगी करोड करोड रुपे की गाडिया लेने में इस पर जादा पैसा लगाते हैं तो जो भारतिया पद्धती से अगर सोचा जाए तो ना साम्मेवाद का सही है ना आज का ग्लोबलाइजेशन का सही है देखे जो भारतिय पद्धत अगर आज इंडियन अकॉनमिक की हिसाब से समझे तो जब से नर्सी मनाओ की सरकार आई थी उसके बाद से जो टोटल पॉलराइजबल अकॉनमिक फ्रंट के ओपर एक तरह से स्यामती से हो गई थी कि यह एकॉनमिक उपन पालिसी चलेगी इसक क्योंकि इसके भी कई दुश्परिनाम सामने आ रहे हैं उसके खिलाब भी आगे चलकर बात करेंगे देखेंगे चिंतन करेंगे लेकिन आज हम सामने वाद पे बात कर रहे हैं कमिनीजम पे बात कर रहे हैं एक कॉलर हमारे साथ और जुड़ना चाहते हैं नमस्कार भशंजी बूलना है आज का उछारा गया जो मुद्धा है कई से बता ना कि आज के अने जmost बंडलना है तो भॉलत चोला था ओर जो फbaneır गयाthird्रिय्ट तो कहां पर भी है जो जो है ही नहीं बिल्कुल आपने अच्छा अच्छा एंगल दिया है इसको धन्यवाद ये बंगाल से कॉलर थे हमारे वैसे regular कॉलर है मैं दुबार बृजेजी के पास जाओंगा बृजेजी आज इन्होंने तो बिल्कुल आज के सवाल पर ही सवाल उठा है और मुझे सही भी लगता है कि उनका कहना है कि भारत में विपाल हुआ ऐसा क्यूं कह रहे है यह समझे को भी फल हुआ है, रूस में भी हुआ है, वो ठीक बात है, अपनी ज़िए बिल्कु ठीक बात कह रहे हैं, लेकिन यहां पे आप यह देखें कि हिंदुस्तानी कैसे देश है, जहां इलेक्टेड कॉम्मिनिस्ट पार्टी चौतिस साल तक रूल करती रही है, तो यह तरह दुनिया में यहां इसा भी कही नहीं हुआ, क्योंकि वहां तो आप चाइना समझें, तो वहां एक ही पार्टी का रूल रहा, लेकिन यहां एक एलेक्टेड कॉम्मिनिस्ट पार्टी चौतिस साल तक राज़ करती थी, यह बही अपने आप में बड़ी, लेकिन सबसे कि वो जो कुम्मिनिस्ट पार्टी जो 34 साल राज कर गई है यहां पर किस तरह उसने किसी एकॉनमिक फ्रेंट पे, सोशल फ्रेंट पे या किसी और फ्रेंट पे कहीं कुछ एक्स्टर ओर्डिनरी या ओर्डिनरी भी करके नहीं दिखाया जो अपने को दूसरी पार्टियों से अलग कहीं से कोई achievement होती उनकी या मजदूरों को बहुत बड़ा empowerment हो जाता या गरीबी का क्योंकि basically social equality की जब आप बात करते हैं तो सबसे पहली लड़ाई तो आपकी गरीबी से है और गरीबों को जानकर गरीब रखना यह किसी political philosophy का हिस्सा नहीं हो सकता बिलकुल मतलब अमेर और गरीबों को बराबर करने के जिद में गरीब को अमेर तो नहीं कर पए उसको और मजबूरी से गरीब रखना और जो वो काड़र का काम कर सके और जो वो भरीब बनके धंडा उटा सके यई design ताए मेरे को सिधा-सिधां लगताए 14 साल में जो इनलो प्रतिक्रा यहां पर रखने का मुखा देते हैं नमस्कार जितेंदर जेन बोलता हूं मैं एक एंटर जहता हूं कि असल में साम्मेवाद का जहां जन्म हुआ उसी देश में वो देश टुकड़े टुकड़े होके अरूस जहां पला बड़ा चीन महीं पर उसके पूरोधा माओ की मूर्कियों को कच्रे के डेर में पिड़ा गया अकल में सामने बाद एक सांसकर्टिक ताने बाने को नस्ट करने वाली विचारदा रहा है सामाजी की वश्ता को नस्ट करने वाली विचारदा रहा है यह वहीं पर पनप्ती है जहां पर भूख, बेकारी, गरीबी इस तरह की अवस्ताएं होती है भारत में यह बंगाल में त्रिपुरा में इसलिए जड़े जमा पाया कि हादी सत्कालिक जो भी शासंद था जो वो शास्यक लोग अपनी जम्सा की आकामसा उपर खरा नहीं उतर पाए और यह सम्मेवादी उने लोक लुभावन नारे देखकर और मिठी मिठी बाते करकर उन उन राज्यों के नागरिकों को इस प्रकार से बरगला है कि उन्हें लगा कि सम्मेवाद जो है उनके सारी समस्ताओं का हल कर लेगा बाद में उन्हें अपने अग्री कौ उन बिखियों की जनता का विकलत नहीं था कि उस अत्याजरी साशन को कमयमनिष्तों के साथन को बदल खंगे बिल्कुर वर्तमान में मम्ता बंदर जी के मग्धम से उन्हें एक इसाश्व दिखाई दिखाई दिया कि वे जो हैं इन समाज तोड़ा कराश्टी ग्रोजी लोगों को बदल सकती हैं तो उन्होंने जो है अच्छे विकल के गुरूप में इन्हें चूल लिया बिल्कुर धन्यवाद जीतनरजी धन्यवाद यहाप बहुत अच्छी बात जीतनरजी बता रहे है और आप भी कई प्रतिक्रा दे रहे हैं सोशल नेटवर्किंग साइट के साथ भी हमें कई प्रतिक्रा मिल रहे हैं और हम आपको पूछ रहे कि क्या सामेवाद भारत में विफल हुआ है हमारे कॉलर ने इसमें और जोड़ा है और उसने कहा है कि भारत में क्या ये तो दुनिया में कहीं पर भी ये शश्वी नहीं हुआ है आप भी प्रतिक्रा दे सकते हैं इसके पक्षमें भी पक्षमें आप आपकी जो भी राह है हम सुदरशंद के बिंदाज बोल में पूरा लोक्तंत्र देते हैं और आपको अपनी बात बेखोफ हो कर कहने का मौका देते हैं एक्वादर को भी मौका देंगे देखते हैं आज की विशे में उनकी क्या प्रतिक्र है विफलता भारत के लिए शुब है सामदी रूस और चीन के वफ़दाद हैं बारत के नहीं इनके राशपूरिष, मार्किष्ट, लेनरिस्ट और मौँड़ हैं इन्हों ने कीड़ा भारत बार कर्मर का स्वागत किया था और चीन की सेना को मुक्ती सेना बताया था इन्हों इसुबाश को तो तोजो का कुटा और इसलिए इनकी जगह खतम होगा ऐसा आप मानते हैं हाँ जी बिल्कुल होनी चाहिए नहीं मैं चलूंगा अब ब्रिजे जी के पास ब्रिजे जी बात वही पर आ कि भारत के साथ ये विचारधारा मैच नहीं कर पाई लेकिन फिर भी 35 साल इसने राज किया कैसे देखे 35 साल जो भी शुरू में तो बड़ा लोगों का रोमांस रा इस विचारधारा के साथ लेकिन धीरी धीरे क्या हुआ कि कोई विकल्प नहीं था महाँ पे कॉंग्रेस जो थी किसी ना किसी तरीके से इनको सपोर्ट भी कर रही थी और पोज भी कर रही थी वो ड्यूल रोल प्ले करती नहीं यही मेरे कोई मेन कारण लगता है क्योंकि हर फ्रंट में यह लोग फेल हुए क्या वो एकॉनमी थी दाज्यकी या सोशल सिस्टम था या कुछ भी कुछ निया नहीं दे पाए बंगार को कोई नहीं राह नहीं दिखा पाए जो लोगों की आशादी शुरू शुरू में को जो भी यह सतातर में आये थे तो यही एक कारण था और कैसे ही कारण जो भी रहे वहाँ पर इतने साल सत्में और दबंग गई के साथ रहे एक तरीके से मतलब वैचारिक का के वज़ा यह एक बड़ा कारण उसके इलावा फिर इनको एक ऐसा मौका मिल गया कि इन्हों ने ग करते हैं उनोंने उनके टोटल रिसोर्स को इसतरह सोशल डिसोर्स सोशल लेवल पे भी और एकॉन्मिक लेवल पे भी इस तरह से कैप्चिरिंग कर ली थी कि लोगों कोई पास कोई विकल्ब नहीं था कि अगर आप कॉमिनिस्ट पार्टी का जिंड़ा नहीं रखेंगे और हाँ बुले रामभाव अभी तक तो इन नतिज़ों को देखकर ऐसा नहीं लगता कि भारत में पूरी तरह से ये वामपन की मोर्चा वगरी विफल हुआ है या सामयवादी विचारदरा विफल हो गई ऐसे अब भी नहीं कर सकते नहीं देखें रामभाव दो मैटर है खत्म होना और विफल होना हो सकता है खत्म नहीं होंगे क्योंकि एक दल है बने रहेंगे विकल्प के तोर पर लोग इनके पास भी जाएंगे लेकिन वीचार विफल हुए ऐसा हम कहें आज की तारिक में ये विफल हुए है आज की तारि कि पक्षमिया ये वोट गया है जंता का और उसका ये नतीजा है इसके माइने यानि पूरी तरह से ये विचार धारा खत्म नहीं हुए है खत्म होनी चाहिए ऐसा भी हम मानते हैं लेकिन खत्म नहीं हुए है तो धन्यवाद धन्यवाद इसका जुवाद आप भी इस पर व तो यह क्लब का नाम आप समझ लीजिए और को सीपी आई आई कह लीजिए और कोई सोश्रिस्ट पार्टी में इस तरह से कोई नाम रखे वे हैं जबकि उनका सोशलिजम से कोई लेना देना नहीं है तो विचार धारा तो यहां खत्म पहले बहुत पहले हो चुकी थी ती य रातल में कोई लेना देना कभी तरही नहीं है विलक Вас अम कारण उपर नदालते हैं क्या कारण है यह होने के आपके सामझे में सामयवाद के भारत में विफल होने के कई कारण थे भारतिय राज्रितिक दलों ने तो सामयवाद की विचारधारा स्विकार्थी वह पूलता विदेशी थे विचारधारा को प्रेणना देने वाले विचारधी विदेशी थे भातिय समाज वेवस्था में मूलत हर नैसर के एक साम्यवाद है लेकिन ये इंपोर्टेट विचार भारत के सारे लोगों को स्विकार करना संभव ही नहीं था भातिय साम्यवाद भौतिक से ज्यादा मांसिक समानता को महत्र देता था इतलिए असंसकार और एक दूसरे के साथ वेवार को ध्यान में रख कर सोगता था वहीं ये विदेशी साम्यवाद भौतिक समानता के लिए खून खराबे में ज्यादा विश्वास करता था भातिय समाज के शांती प्रिय होने के कारण उन्होंने खून खराबे को नहीं सुईकार किया भारत से ज्यादा रश्या और चीन के प्रती प्रेम इस विचार का होने से देशपक भातिये इससे दूर ही रहे